हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग। आज के इस video में हम कक्षा सातवीं के हिंदी पाठ्यपुस्तक Kislay भाग दो का सातवां अध्याय, जिसमें लेखक सुदर्शन जी द्वारा लिखित एक कहानी दी गई है जिसका नाम है Cycle ki savari। बच्चों, यह कहानी बहुत ही मज़ेदार है। यह जो कहानी है वह लेखक के जीवन की सबसे मज़ेदार घटना है। लेखक बताते हैं कि उन्हें साइकिल चलाने का बहुत शौक था और वह साइकिल चलाना सीखना चाहते थे और चाहते थे कि वह साइकिल चला के सबको दिखाएँ कि वह साइकिल में उस्ताद हो गए हैं। तो इसके लिए वो बहुत जतन करते हैं, अपने लिए उस्ताद रखते हैं, फटे पुराने कपड़ों को इकट्ठा करके अपनी धर्म पत्नी से उसकी मरम्मत करवाते हैं और अपने मित्र को कह करके एक उस्ताद भी ढूंढवाते हैं। तब कहीं जा कर के वो साइकिल चलाने का अभ्यास आरंभ करते हैं। और उससे पहले उनके मन में बहुत सारे ख्याल आते हैं। सोचते हैं कि जब मैं साइकिल चलाना सीख जाऊंगा तो मैं एक ट्रेनिंग सेंटर खोलूंगा जिसमें लोगों को साइकिल चलाना सिखाऊंगा। तो बहुत सारी बातें उनके मन में जो हैं वो चलती रहती हैं। तो बच्चों, यदि आप लोगों ने इस कहानी पर बने हुए video को अभी तक नहीं देखा है तो उसे देख सकते हैं। यह कहानी दो भागों में बनाया गया है, लिंक आपको आई बटन में दे दिया जाएगा। तो चलिए देर न करते हुए हम पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, साइकिल चलाने के बारे में लेखक की क्या धारणा थी? क्या यह धारणा सही थी? तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो बच्चों, लेखक क्या सोचते थे कि वह सारे काम कर सकते हैं, कोई भी काम ऐसा नहीं है जो वो नहीं कर सकते हैं। लेकिन जब वो साइकिल चलाना नहीं सीख पाए तो उनके मन में यह धारणा बन गई कि वह कभी साइकिल नहीं चला सकते, यह उनके भाग्य में नहीं है। लेकिन बच्चों, जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं है जो मनुष्य नहीं कर सकता। कुछ चीज़ें होती हैं जो आप या मैं आसानी से सीख लेते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें सीखने में हमें वक्त लग जाता है। तो लेखक जब साइकिल चलाना सीख रहे थे तो काफ़ी उम्र के हो गए थे, क्योंकि उनके बच्चे भी अब उनके सामने साइकिल चलाने लग गए थे। तो हर काम का एक उम्र होता है। जैसे अभी का जो आपका समय है वो पढ़ने का है। अगर आप इस समय को व्यर्थ गंवा देते हो तो जब आपके पास समय नहीं होगा तब आपका मन करेगा, ओह मैं क्यों नहीं पढ़ लेता, मैं क्यों नहीं यह सब सीख लेता। तो फिर जैसे जैसे वक्त बीतता जाता है बच्चों, वैसे वैसे हम चीज़ों को करने में असमर्थ हो जाते हैं। इसीलिए जो वक्त अभी आपके पास है उसमें आप अच्छे से मेहनत करें और अच्छे से अच्छे अंक आप परीक्षा में प्राप्त करें, अपने जीवन में सफल हों। देखिए, इसका उत्तर हम लिखेंगे। साइकिल चलाने के बारे में लेखक की धारणा थी कि हम सब कुछ कर सकते हैं मगर साइकिल नहीं चला सकते हैं, क्योंकि ये विद्या हमारे प्रारब्ध में नहीं लिखी। बच्चों, प्रारब्ध शब्द का अर्थ होता है भाग्य।
लेखक क्या सोच रहे हैं कि यह उनके भाग्य में नहीं लिखी, वह कभी साइकिल नहीं चला सकेंगे। यह लेखक की धारणा गलत थी, क्योंकि साइकिल चलाना लेखक सीख सकते थे। हाँ, यह बात सत्य है कि उम्र पर विद्या सीखना आसान है, लेकिन अधिक उम्र में कोई विद्या सीखना आसान नहीं तो मुश्किल भी नहीं है। अगर व्यक्ति किसी चीज़ को सीखना चाहे तन मन धन से तो उसे अवश्य सीख सकता है, बस उसके अंदर एक लगन होनी चाहिए। प्रयत्न और नियमित होकर अधिक उम्र में भी लेखक साइकिल सीख सकते थे। अगर दुर्घटना के बाद भी लेखक नियमित Cycle ki savari करते तो थोड़े ही दिनों में अच्छे चालक बन सकते थे। अब देखिए, जब वो साइकिल चलाना सीख रहे थे तो गिर गए थे एक बार, और गिर गए थे तो उसके बाद दोबारा उन्होंने कभी साइकिल छुई ही नहीं। तो यहाँ हमें सीख लेना चाहिए बच्चों कि मान लीजिए कि अभी आप स्टडी कर रहे हैं, आप अच्छे अंक प्राप्त करना चाहते हैं एग्ज़ाम में, लेकिन किसी वजह से आपको अच्छे अंक नहीं मिलते, तो आपको हार नहीं मानना है, बल्कि आपको उससे अधिक मेहनत करना है और हमेशा मेहनत करते रहना है। एक न एक दिन आपको आपका परिणाम अवश्य मिलेगा, आप अवश्य अच्छे अंकों से सफल होंगे। तब आपको पता चलेगा कि आपकी मेहनत जो है वह रंग लाई है। तो यहाँ पर उत्तर यही होगा कि लेखक अगर नियमित रूप से गिरने के बाद भी साइकिल चलाते रहते तो वह एक अच्छे साइकिल चालक बन जाते, लेकिन उन्होंने तो गिरने के बाद साइकिल चलाना ही बंद कर दिया और अपने भाग्य को कोसते रहे। वह कहते रहे कि नहीं, मेरे भाग्य में तो साइकिल चलाना लिखा ही नहीं। तो इस प्रकार का हमें नहीं बनना है, बल्कि हमें निरंतर प्रयास करना है। दूसरा प्रश्न बच्चों, लेखक ने साइकिल सीखने के लिए कौन-कौन सी तैयारियां की? तो कौन-कौन सी तैयारियां बच्चों लेखक ने की थी साइकिल चलाने के लिए? और देखिए, कहानी में तो आप लोगों ने पढ़ा ही है ना, लेखक ने अपने पुराने कपड़े निकाले, उसकी मरम्मत करवाई अपनी धर्मपत्नी से, उसके बाद साइकिल को ठीक करवाया और अपने मित्र से कह करके एक उस्ताद ठीक किए जो उन्हें साइकिल सिखाते। तो उत्तर में हम लिखेंगे, लेखक ने साइकिल सीखने के लिए कपड़े बनवाए, उस्ताद ठीक किए, साइकिल मंगाकर लाया, जेबक के दो डब्बे खरीद लाए इत्यादि। जेबक क्या था बच्चों? चोट पर लगने वाला मरहम का डब्बा। तो अगर वह गिर पड़ जाते, उन्हें चोट लग जाता, तो इस, इसके लिए उन्होंने एक मरहम का डब्बा भी खरीद लिया था जिसका नाम था जेबक। तीसरा प्रश्न है, लेखक के झूठ का पोल कैसे खुल गई? तो बच्चों, लेखक के झूठ का पोल कैसे खुला था? कहानी में हमने क्या पढ़ा था कि जब लेखक तांगे के नीचे गिर जाते हैं और बेहोश हो जाते हैं, तब उनकी पत्नी उन्हें घर लेकर के आती है और जब होश आता है तो क्या देखते हैं कि वो तो घर पे हैं।
फिर पत्नी पूछती है, उनसे कहती है कि मैंने तो बार बार मना किया था आपको कि साइकिल चलाना मत सीखो, गिर जाओगे तो इस उम्र में हड्डी टूट गई तो जुड़ेगी भी नहीं, ऐसे करके उनको कहती है। तो इस पर लेखक जो हैं वह झूठ बोलते हैं, कहते हैं कि इस दुर्घटना का जो दोषी है वो तिवारी जी है, उसी की वजह से मैं गिरा हूँ, नहीं तो मैं तो कभी ना गिरता। अब देखिए, तांगा पर तो उनकी पत्नी ही बैठी थी, तो उन्होंने कहा कि मैंने तो सारी घटना अपने आँखों से देखा है, फिर मैं कैसे मान लूँ कि तिवारी जी की गलती है। देखिए, उत्तर लिखेंगे आप, लेखक ने जब झूठ बोलकर दुर्घटना का दोष तिवारी जी पर मढ़ने लगे तो पोल खुल गई, क्योंकि जिस तांगे से लेखक दुर्घटनाग्रस्त हुए थे उस तांगे पर उनकी पत्नी ही बैठी थी। चौथा प्रश्न है बच्चों, किसने किससे कहा। अब आपको बताना है कि किसने किससे क्या कहा। पहला है, कितने दिन में सिखा देंगे। ये कौन बोला था? ये बोला था लेखक ने तिवारी जी को। जब तिवारी जी उनके लिए उस्ताद ढूंढ करके लाए थे तो लेखक ने कहा था कि भैया यह जो हमारे गुरु हैं वह मुझे साइकिल चलाना कितने दिनों में सिखा देंगे। दूसरा है बच्चों, नहीं सिखाया तो फीस लौटा देंगे। यह कौन कहता है? यह उस्ताद जी कहते हैं लेखक से। कहते हैं कि भाई अगर मैं तुम्हें साइकिल नहीं सिखा पाया तो तुम्हारे सारे पैसे तुम्हें वापस कर देंगे। उसके बाद देखिए तीसरा है, मुझे तो आशा नहीं कि आपसे यह बेल मत्थे चढ़ सके। यह कौन कहता है? तो यह लेखक की पत्नी उनसे कहती है। कौन कहती है? लेखक की पत्नी। वह कहती है कि मुझे नहीं लगता कि आप साइकिल चलाना सीख पाएंगे, बेवजह आप इस उम्र में साइकिल चलाने की कोशिश कर रहे हैं, कहीं गिर गिरा गए तो हाथ पैर टूट जाएगा। अगला है, हम शहर के पास नहीं सीखेंगे, लॉरेंस बाग में जो मैदान है वहाँ सीखेंगे। यह कौन कहता है? लेखक कहते हैं। किन से? तो उस्ताद जी से कहते हैं। बच्चों, तो पाठ से जो संबंधित प्रश्न थे उसके उत्तर तो आपको बता दिए हैं। कुछ प्रश्न जो है वह पाठ से आगे के हैं, तो आज हम पाठ से आगे के प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है, बिल्ली के रास्ता काटने एवं बच्चे के छींकने पर लेखक का गुस्सा आया। यहाँ का की जगह हो जाएगा बच्चों को, लेखक को गुस्सा आया। क्या लेखक का गुस्सा करना उचित था? अपना विचार लिखिए। तो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको कहानी में बताया है कि जब लेखक पहले दिन साइकिल लेकर के निकलते हैं सीखने के लिए तो क्या होता है, रास्ते में बिल्ली रास्ता काट देती है, एक बच्चा छींक देता है। तो जैसा कि हम सभी मानते हैं, लोग जो है वह इन चीज़ों को अपशगुन मानते हैं। अगर बिल्ली रास्ता काट दी तो लोग उस रास्ते को छोड़ करके दूसरे रास्ते पर चले जाते हैं, रास्ता ही बदल लेते हैं, क्योंकि उनका यह मानना होता है कि अगर बिल्ली के रास्ते काटे हुए रास्ते पर जाएंगे तो उनके साथ कुछ बुरा होगा। तो ये सब लोगों की मानसिकता है, ऐसा कुछ होता नहीं है बच्चों, ये सिर्फ लोगों की सोच है जो उन्हें आगे नहीं बढ़ने देती, क्योंकि बिल्ली भी तो एक जानवर ही है।
और यह भी धारणा है लोगों की कि आप कहीं अच्छे कार्य के लिए जा रहे हैं और कोई पीछे से छींक दे तो लोगों को यह लगता है कि नहीं, अब तो उनका काम अच्छा होगा ही नहीं। तो जब आप पहले ही नेगेटिव सोच करके जाएंगे तो कैसे आप किसी भी काम को पॉजिटिवली कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो मन का वहम है जिसे निकाल फेंकना चाहिए लोगों को। तो देखिए इसका उत्तर हम लिखेंगे, बिल्ली के रास्ता काटने एवं बच्चे के छींकने पर लेखक को गुस्सा आना उचित नहीं था। हमारे विचार से बिल्ली के रास्ता काटने या किसी के छींकने से यात्रा में विच नहीं यानी विघ्न नहीं आता है, यह धारणा गलत है। मनुष्य यदि दृढ़ संकल्प, देखिए बच्चों यहाँ मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे शब्द है दृढ़। तो बच्चों मनुष्य यदि दृढ़ संकल्प हो तो रास्ते के सारे विघ्न बाधाएं स्वयं समाप्त हो जाते हैं। विघ्न तो उसे रोकता है जिसे अपनी सफलता पर संदेह हो। लेखक को तो पूर्व से ही यह धारणा थी कि हम साइकिल नहीं चला सकते हैं। तो देखिए लेखक पहले से ही नेगेटिव बातें अपने मन में सोच रखे हैं, पहले ही से ही उनको लगता है कि उनके भाग्य में ही साइकिल चलाना नहीं लिखा है, तो इस वजह से वह साइकिल चलाना सीख ही नहीं पाते हैं। तो जब भी हम कोई कार्य करते हैं तो हमें हमेशा उसमें पॉजिटिव व्यूज़ ढूंढने चाहिए, हमें अपने आप को पॉजिटिव बना के रखना चाहिए, तभी जा कर के सफलता हासिल होता है। तो चलिए दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, किसी काम को संपन्न करने में आपको किससे किस प्रकार की मदद की अपेक्षा रहती है? तो आप किस प्रकार की मदद की अपेक्षा रखते हो बच्चों किसी से? जब आप पढ़ाई करते हो तो आप मित्रों से क्या अपेक्षा रखते हो कि वो आपकी थोड़ी बहुत मदद कर दे उसमें, ताकि आपका काम आसान हो जाए। तो देखिए उत्तर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, किसी काम को संपन्न करने में हमें अपने मित्रों से मदद की अपेक्षा रहती है। अपने भाइयों, बहनों और अन्य परिवार वालों के साथ-साथ समाज के हर एक व्यक्ति से मदद की अपेक्षा रहती है। माता-पिता, बड़े बुजुर्गों से निर्देश की अपेक्षा रहती है, भाई बहनों से श्रम बांटने की अपेक्षा रहती है, मित्रों से सहयोग की अपेक्षा रहती है। तो इस प्रकार से दूसरे प्रश्न का उत्तर लिखिए। बच्चों वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। बच्चों साथ ही अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो या आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट करके अवश्य बताएं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
बच्चों, अगला जो प्रश्न है वह प्रश्न व्याकरण से है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। अब यहाँ नीचे देख रहे होंगे आप, कुछ मुहावरे दिए गए हैं, इनका आपको वाक्य बनाना है। पहला जो मुहावरा है वह है मैदान में डटे रहना। तो सबसे पहले हमें मुहावरों का अर्थ भी तो जानना चाहिए। मैदान में डटे रहने का अर्थ होता है बच्चों, हिम्मत न हारना। हिम्मत न हारना या हार कर बैठना। ठीक है, तो इसका अर्थ हो गया ये। तो आपको क्या करना है, वाक्य भी बनाना है। तो वाक्य में आप बना सकते हैं, लेखक ने मैदान में डटे रहने का निर्णय लिया। देखिए यहाँ नेम स्प्रिंट है, आप इसे यहाँ पर लिख दें, लेखक ने मैदान में डटे रहने का निर्णय लिया, यानी कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं साइकिल चलाना सीखूंगा, हिम्मत नहीं हारूंगा। अब दूसरा मुहावरा है मैदान मार लेना। मैदान मार लेना, इसमें इसकी जीत हासिल कर लेना। क्या होगा बच्चों? जीत हासिल करना, करना या विजयी होना। तो जब लेखक थोड़ा बहुत साइकिल चलाना सीख गए थे तो उन्हें क्या लगा कि उन्होंने तो मैदान ही मार लिया है, यानी उन्होंने विजय हासिल कर लिया है साइकिल पे। इसका उत्तर लिखेंगे, किसी भी विद्या को सीखने में नियमित ढंग से कार्य करने वाले मैदान मार लेते हैं। उसके बाद तीसरा है हाथ पांव फूलना। हाथ पांव फूलना, तो यहाँ पर किस चीज़ के सेंस में है ये? यहाँ डरने के सेंस में है, डरना या घबराना, घबराना। तो इसका उत्तर आप लिखेंगे इस प्रकार से, लेखक के झूठ का पोल खुलते ही लेखक के हाथ पांव फूल गए, यानी लेखक जो है वो घबराने लगे या कह सकते हैं डरने लगे। उसके बाद है बच्चों दांत पीसना। दांत कब पीसते हैं? जब हम बहुत गुस्से में होते हैं, यानी गुस्से में होना, गुस्से में होना यानी दांत पीसना। तो देखिए आपको वाक्य बनाना है, इस प्रकार से बनाइए। लड़के के छींक सुनकर लेखक दांत पीस कर रह गए। अब जैसे ही वो साइकिल लेके निकले साइकिल सीखने के लिए, लड़के ने छींक दिया तो उन्हें बहुत गुस्सा आया कि अरे मैं शुभ काम के लिए निकला था और इसने अशुभ कर दिया। तो ये हो गया मुहावरों का अर्थ। अगला प्रश्न देखते हैं।
बच्चों, अगला प्रश्न जो है वह इस प्रकार से है, उदाहरण के अनुसार दो वाक्यों को एक वाक्य में बदलिए। अब देखिए यहाँ पे दो वाक्य दिए गए हैं नीचे। श्रीमती जी ने बच्चे को सुलाया, हमारी तरफ देखा। तो यहाँ पे दो वाक्य हैं, इसे आपको एक वाक्य में बनाना है तो कैसे बनाएंगे, लिखेंगे श्रीमती जी ने बच्चे को सुलाकर हमारी तरफ देखा। तो यहाँ देखिए जो पूर्ण विराम है उसको हटा दिया गया है। दूसरा है, उसी समय मशीन मंगवाया, उन कपड़ों की मरम्मत शुरू कर दी। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ हो जाएगा बच्चों, उसी समय मशीन मंगाकर, उसी समय मशीन मंगाकर उन कपड़ों की मरम्मत शुरू कर दी। उसके बाद है, उस्ताद ने हमें तसल्ली दी, चले गए। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ हो जाएगा उस्ताद ने हमें तसल्ली देकर चले गए या उस्ताद हमें तसल्ली देकर चले गए। ने लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। अगला है, साइकिल का हैंडल पकड़ा, चलने लगे। अब देखिए जैसे उस्ताद जी ने उन्हें कहा कि आप थोड़ी देर साइकिल संभालिए, तो लेखक ने क्या किया, उसका हैंडल पकड़ लिए और थोड़ी देर चलने लगे। तो यहाँ हो जाएगा साइकिल का हैंडल पकड़ करके लेखक चलने लगे। आज का ये video यहीं समाप्त होता है बच्चों। video कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। video पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना तो बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले अध्याय के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।